नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम राजस्थान के मुख्यमंत्रियों से संबंधित प्रश्न करेंगे जो विगत परीक्षाओं में पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन, संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौंसठ सब क्लॉक एक के अनुसार राजस्थान का मुख्यमंत्री होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर चार से हो जाएगा नियुक्त। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राजस्थान के मुख्यमंत्री की नियुक्ति होती है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत। नेक्स्ट, निम्न में से किस मुख्यमंत्री को डीग गोली गोलीकांड के बाद इस्तीफा देना पड़ा और उन्हें कब इस्तीफा दिया था? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा, शिवचरण माथुर ने तेईस फरवरी उन्नीस सौ पचासी को। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के अनुसार निम्नलिखित में से सही कथन है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा, राज्यपाल को जानकारी देना मुख्यमंत्री का कर्तव्य है। अगला, निम्नांकित में से कौन राजस्थान के पहले ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो मुख्यमंत्री पद की शपथ लेते हुए लेते समय विधानसभा के सदस्य नहीं थे? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से जाएगा, भैरव सिंह शेखावत। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन राजस्थान में मंत्रिपरिषद की बैठक स्थान और समय निर्दिष्ट करता है? तो इसका ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, राज्य का मुख्यमंत्री। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने राजस्थान में सबसे अधिक बार मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से हो जाएगा, मोहनलाल सुखाड़िया ने। नेक्स्ट, निम्नांकित में से भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल को जानकारी देने के संबंध में मुख्यमंत्री के कर्तव्य के बारे में है? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन से हो जाएगा, अनुच्छेद एक सौ सड़सठ। नेक्स्ट, राजस्थान के निम्नांकित मुख्यमंत्रियों में से कौन मुख्यमंत्री नियुक्त होते समय राजस्थान विधानसभा का सदस्य नहीं थे, नहीं था या नहीं थी? तो इसका ऑप्शन नंबर दो से हो जाएगा, जगन्नाथ पहाड़िया, 1980। नेक्स्ट, राजस्थान के निम्नांकित मुख्यमंत्री में से कौन भारत के संविधान सभा का सदस्य नहीं रहा? तो इसका ऑप्शन नंबर चार से हो जाएगा, टीकाराम पालीवाल। नेक्स्ट, राजस्थान के मुख्यमंत्रियों को चिन्हित कीजिए जिन्होंने राज्यपाल के रूप में भी कार्य किया है। तो इसका ऑप्शन नंबर यानी मोहनलाल सुखाड़िया, शिवचरण माथुर और जगन्नाथ पहाड़िया। तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा एक, तीन और चार। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री जी ने एक कवयित्री की विवादास्पद टिप्पणी के कारण त्यागपत्र देना पड़ा था। तो इसका ऑप्शन नंबर डी से जाएगा जगन्नाथ पहाड़िया को। नेक्स्ट, भारत के संविधान के अनुसार राजस्थान के मंत्रिपरिषद में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या कितने से अधिक नहीं हो सकती? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा तीस, यानी उनतीस मंत्री एक मुख्यमंत्री, टोटल तीस। नेक्स्ट, निम्नांकित में से किसने राजस्थान के मुख्यमंत्री का पद चार बार धारित किया है? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन से जाएगा मोहनलाल सुखाड़िया ने। अगला, राजस्थान में मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री की अनुपस्थिति में कौन करता है? तो इसका ऑप्शन नंबर चार से हो जाएगा मुख्यमंत्री द्वारा नाम निर्दिष्ट कोई अन्य मंत्री। नेक्स्ट, राजस्थान में अंत्योदय योजना की किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में प्रारंभ की गई थी? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन से जाएगा भैरव सिंह शेखावत के। नेक्स्ट, राज्यपाल अपने स्वविवेकीय कर्तव्यों को कर्तव्यों को छोड़कर अपने कर्तव्यों का निर्वहन डैश की सहायता और सलाह से करेगा। तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा मुख्यमंत्री एवं मंत्रिपरिषद की। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री की नियुक्ति भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत होती है? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से एक सही हो जाएगा, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत। नेक्स्ट, मुख्य सचिव के पद पर नियुक्त होने वाले अधिकारी को निम्न में से निम्न के द्वारा चयन किया जाता है। तो इसका ऑप्शन नंबर दो से हो जाएगा राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा। नेक्स्ट, राजस्थान में राज्य पर्यटन सलाहकार समिति के अध्यक्ष होते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर एक से जाएगा मुख्यमंत्री। नेक्स्ट, राज्य मानवाधिकार आयोग के सदस्य की चयन समिति की अध्यक्षता करता है। तो इसका ऑप्शन नंबर एक से जाएगा मुख्यमंत्री।
नेक्स्ट, निम्नांकित में से राजस्थान के कौन से मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री बनने से पूर्व किसी भी मंत्रिपरिषद के मंत्री नहीं रहे? तो इसका ऑप्शन नंबर यानी जयनारायण व्यास और भैरव सिंह शेखावत, तो ऑप्शन नंबर बी से जाएगा ए और डी। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन राजस्थान के मुख्यमंत्री एवं उप मुख्यमंत्री के पद पर रहे हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर दो से हो जाएगा टीकाराम पालीवाल। अगला, आपातकाल के दौरान राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन थे? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा हरिदेव जोशी। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सबसे कम अवधि तक राजस्थान के मुख्यमंत्री रहा है? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन से जाएगा हीरालाल देवपुरा। नेक्स्ट, राजस्थान के मुख्यमंत्री के अपने प्रथम कार्यकाल के दौरान श्री अशोक गहलोत ने मुख्यमंत्री का पद निम्न में से किस तारीख को संभाला था? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से जाएगा एक दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राजस्थान के मुख्यमंत्री की नियुक्ति होती है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा अनुच्छेद एक सौ चौंसठ। नेक्स्ट, राजस्थान के उप मुख्यमंत्रियों के बारे में कौन सी जोड़ी सही सुमेलित है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा कमला बेनीवाल और सचिन पायलट। नेक्स्ट, निम्न में से राजस्थान के किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में सर्वाधिक बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया था? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से हो जाएगा भैरव सिंह शेखावत के। नेक्स्ट, कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ना है। कथन एक है, टीकाराम पालीवाल राजस्थान के एकमात्र ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो उप उप मुख्यमंत्री भी रहे हैं। ये कथन सही है। और हरिशंकर भाभड़ा राजस्थान के अब तक के सबसे लंबे समय तक उप मुख्यमंत्री रहे हैं, ये भी सही है। इस हिसाब से ऑप्शन नंबर सी से जाएगा, एक व दोनों कथन सही है। नेक्स्ट, राजस्थान के निम्नांकित मुख्यमंत्रियों में से कौन राजस्थान विधानसभा के पद अध्यक्ष पद पर आसीन रहे हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा हीरालाल देवपुरा। अगला, निम्नांक निम्नांकित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? मुख्यमंत्री है और उनके समय राज्यपाल थे, तो मोहनलाल सुखाड़िया के टाइम उगम सिंह सही है, और हरिदेव जोशी डॉक्टर संपूर्णानंद ये गलत है, और जगन्नाथ पहाड़िया रघुकुल तिलक सही है, और हीरालाल देवपुरा ओपी मेहरा सही है।
नेक्स्ट, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के अनुसार निम्नांकित में से सही कथन है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा, राज्यपाल को जानकारी देना मुख्यमंत्री का कर्तव्य है। नेक्स्ट, राजस्थान विधानसभा का नेता कौन होता है? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा, मुख्यमंत्री। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुच्छेद में प्रावधान है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाएगी? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत। नेक्स्ट, राजस्थान आयोजना बोर्ड का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका ऑप्शन नंबर ई से जाएगा, मुख्यमंत्री। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री के कार्य एवं शक्तियों का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मिलता है? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन से जाएगा, अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के। नेक्स्ट, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार उन बातों को छोड़कर नियम जिनमें राज्यपाल स्वविवेक से कार्य करता है, अन्य कार्यों के निर्वाह में उसे सहायता और सलाह प्रदान करने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा। तो इसका ऑप्शन नंबर चार से हो जाएगा, यानी डी से हो जाएगा, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ के तहत। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन राजस्थान के मुख्यमंत्री कभी नहीं रहे हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन से हो जाएगा, गोकुललाल असावा। नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो सुमेलित करना है, मुख्यमंत्री है और उनका कार्यकाल है। तो जगन्नाथ पहाड़िया कार्यकाल था उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ इक्यासी और बरकतुल्ला खां का था उन्नीस सौ इकहत्तर से तिहत्तर के मध्य, और भैरव सिंह शेखावत का था उन्नीस सौ सतहत्तर से अस्सी, और मोहनलाल सुखाड़िया का था उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ सत्तावन तक। तो इस, तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर एक से जाएगा, तीन एक चार दो। नेक्स्ट, मुख्य सचिव के पद पर नियुक्त होने वाले अधिकारी का निम्न निम्न में से किसके द्वारा चयन किया जाता है? तो इसका ऑप्शन नंबर बीस हो जाएगा, मुख्यमंत्री द्वारा। नेक्स्ट, राज्यपाल अपने स्वविवेकीय कर्तव्यों को छोड़कर अपने कर्तव्यों का निर्वहन किसकी सहायता है और किसकी सलाह से करेगा? तो इसका ऑप्शन नंबर बीस हो जाएगा, मुख्यमंत्री एवं मंत्रिपरिषद की। नेक्स्ट, किस अनुच्छेद में कहा गया है कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से राज्य की विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी से जाएगा, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में।
नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन राजस्थान के मुख्यमंत्री पद पर नहीं है? निम्नांकित में से कौन राजस्थान मुख्यमंत्री के मुख्यमंत्री का पद नहीं है? तो यानी अंतर्राष्ट्रीय परिषद का सदस्य होता है और राष्ट्रीय विकास परिषद का भी सदस्य होता है और मुख्यमंत्री सलाहकार समिति का अध्यक्ष भी होता है, लेकिन राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष नहीं रहता। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री की नियुक्ति भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत होती है? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से जगह अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा, निम्न में से कौन सी शक्ति मुख्यमंत्री के पास नहीं है? तो ऑप्शन ए की गलत है, क्योंकि राजस्थान मुख्यमंत्री राज्य के उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करता, यह गलत है। बाकी राज्यपाल केवल उन लोगों को मंत्री नियुक्त करता है जिन्हें मुख्यमंत्री द्वारा सिफारिश की जाती है, ये सही है। और मुख्यमंत्री सभी मंत्रियों के विभागों को बदलता है, ये भी सही है। और मुख्यमंत्री राज्यपाल से विधानसभा को विघटित करने के लिए कह सकता है, ये भी सही है। नेक्स्ट, एक व्यक्ति जो राज्य विधानमंडल का सदस्य नहीं है उसे कितने महीने के लिए मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया जा सकता है? उस समय के भीतर उसे राज्य विधानमंडल के लिए चुना जाना चाहिए, ऐसा न करने पर वह मुख्यमंत्री नहीं रहेगा। तो इसका ऑप्शन नंबर तीन से जाएगा, यानी छः महीने के अंदर। नेक्स्ट, राजस्थान के मुख्यमंत्री जिनका अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर जन्म हुआ था, तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा, वसुंधरा राजे का। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प राजस्थान के मुख्यमंत्री के कार्यकाल का कालक्रमानुसार सही क्रम है? तो इसका ऑप्शन नंबर डी से जाएगा, हरिदेव जोशी, भैरव सिंह शेखावत, जगन्नाथ पहाड़िया और शिवचरण माथुर। नेक्स्ट, राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में निम्न में से युग में से सर्वाधिक बार शपथ किसने ली है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए से जाएगा, हरिदेव जोशी और भैरव सिंह शेखावत ने। नेक्स्ट, राज्य में संसदीय सचिव को शपथ दिलाते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर एक से जाएगा, मुख्यमंत्री। नेक्स्ट, राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति एक उच्च स्तरीय समिति की संस्तुति पर राज्यपाल द्वारा की जाती है। इस समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से जाएगा, मुख्यमंत्री। नेक्स्ट, निम्न में से किसे राजस्थान के लोकायुक्त अधिकार क्षेत्र में सम्मिलित नहीं किया गया है? तो इसका ऑप्शन नंबर एक से जाएगा, मुख्यमंत्री को।
नेक्स्ट, निम्न में से उस समूह का चयन कीजिए जिन्होंने तीन बार या अधिक अवसरों पर राजस्थान के मुख्यमंत्री की पद की शपथ ली है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा मोहनलाल सुखाड़िया, हरिदेव जोशी और अशोक गहलोत। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य के मंत्रियों की नियुक्ति, कार्यकाल, जिम्मेदारी, योग्यता और वेतन और भत्तों से संबंधित है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी से जगह अनुच्छेद एक सौ चौंसठ। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? कथन एक है, राजस्थान के मुख्यमंत्री सहित तीन मंत्री, तीस मंत्री हो सकते हैं, हाँ सही है। और राजस्थान के सभी मंत्री कैबिनेट मंत्री होते हैं, ये गलत है। और कैबिनेट में महत्वपूर्ण विभाग होते हैं, ये भी सही है। और सरकार, राजस्थान सरकार में वर्तमान में कोई भी उप मुख्यमंत्री, उपमंत्री नहीं है, ये भी सही है। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन तीन या अधिक बार राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा भैरव सिंह शेखावत, मोहनलाल सुखाड़िया और हरिदेव जोशी। किस किस संविधान संशोधन संशोधन द्वारा मंत्रिपरिषद की संख्या लोकसभा की कुल संख्या के पंद्रह प्रतिशत तक सीमित कर दी गई है? तो इसका ऑप्शन नंबर तीन से जाएगा इक्यानवा संशोधन दो हज़ार तीन। नेक्स्ट, निम्नांकित में से किस मुख्यमंत्री के त्यागपत्र देने के पश्चात बरकतुल्ला खां को राजस्थान का मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया था? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जगह मोहनलाल सुखाड़िया के त्यागपत्र के बाद। नेक्स्ट, राजस्थान के किस मुख्यमंत्री की काम चलाऊ सरकार यानी केयर टेकर गवर्नमेंट के विरुद्ध विधानसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था? तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा टीकाराम पालीवाल के। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन से मुख्यमंत्री राजस्थान विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष के प्रतिपक्ष के पद पर नहीं रहे? तो यानी शिवचरण माथुर और अशोक गहलोत। तो इसका ऑप्शन नंबर बी से जाएगा बी और सी। नेक्स्ट, राजस्थान के निम्नांकित मुख्यमंत्रियों में से कौन लोकसभा के सदस्य नहीं रहे हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर यानी हरिदेव जोशी, भैरव सिंह शेखावत और बरकतुल्ला खां। तो इसका ऑप्शन ऑप्शन नंबर चार से जाएगा केवल ए, बी और डी। धन्यवाद आप सभी को।